सभी दोस्तों को मेरा साथ पणाम दोस्तों आज हम सेहत से जुड़ी बातों पर चर्चा करेंगे जैसा कि आप सभी को पता है कि आजकल हम लोगों की जिन्चरिया है हम लोगों को रहन सायन है जो हम लोगों को खान पान हूं पूरी तरह से बिगड़ चुका है जिसके वज़ बहुत ज्यादा था लोग भग 86 किलो का था मैं और आप जो मेरा वजन है लगभग 74 किलो का हो गयों और आप सामने से बजाएं साइड से भी देखेंगे तो मेरा पेट देख सकते हैं यह देखें पहले मैं पेट को अंदर हीज भी नहीं पाता था मतलब अपने तो मैं काफी खानी कर देता हूं मतलब काफी अंदर तक मेरा पेट चला जाता है क्योंकि अब मैं योग करने लगा हूँ पिछले दो साल से मैं कबाल भाती अलोग विलोग और कुछ ऐसे बैठक हैं और जो एक्सरसाइज है जो बहुत इहीं फाइदे करें आपको जिम जाने के असकता न करना मतलब पहले बौडी को करना है वह सबसे ज्यादा जरूरी होता है क्योंकि अगर आप अचानक से कोई form Reach करेंगे तो आपको आपको रखाज़ हो कर सकते हैं तो आपको ऐसको हर फ्म आपको में कीम क्क आपको अ हर सकते हैं तो सुबिल्घ में हीने हैं तो सबसे mismosडे हो क सब्सक्राइब आपका आपका जूभी स्टैमिनल सब्सक्राइब सकते हो देखिए इसको आप आशेका सकते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नाव दस ठीक है कि दस हो गया है दस के बाद आप अपने पैनों को इसी को ऐसे इसी को जैसे करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाव दस यह आप तेजी से भी कर सकते हैं और अपने अंसार को सकते हैं उसके बाद जूगना है एक दो तीन चार पाच शे साथ आठ आठ इसको पीछे करेंगे फिर लेफ्ट वाला पर आगे करेंगे एक दो तीन चार पांच ठीक है तो लेफ्ट और राइट को मिला के हूं टूटर टैनिस को कर देंगे पीछे आपको हाथ ले जाना है ऐसे करके और इसको तीजिस करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इस एक्सरसाईज का फाइदा गी है आपकी जो नसे हैं जो ब्लॉकेस है जो नसे TIGHT HO गही है ठंड में जम गही हैं उद्प पूरी तरह से गर्म होती है और आपको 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 ठंडी भी आपको नहीं रखती है यह आप अपने अनुसार बढ़ा सकते हैं लेकिन मेरे पास इतने दंड़ बैठक हैं अगर आप उसको दस-दस भी करेंगे तो आपके लिए बहुत असानी से फैट हैटार हो जाएगा बहुत ही कम गिने चुने एक्सरसाइज से ही आप अपने आपको फिट कर देते हैं तो यह होगा दूसरा दंड़ बैठक देखी जो आपने हमेशा करते हैं नौन देशी वार दंड़ बैठक बैठना है उटना है एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस हातों को फैलारा कि असलेी करना होता है कि आपकी बोड़ी को पुरा हंको आपको यूज करना है पूरी बोड़ी को दो जब आप यह सारे एक्सरसाइज दिले दिले करेंगे तो आपको फैला करेंगे इसके पहले में आपको अब यहां पे देखें पहलों को फैला ना है और एक साइट पूरा जुकेंगे ठीक है फिर उस्से साइट इससे कि अब आप पूरी बोड़ी घुम जाती है कमर भी पूरा घुम जाता है और जो बिली फैट आपको जो फैट लटका हुआ है वो दीरे दीरे साइट अभी इसी को गाव में जैसे फडवा चलाते हैं उसी तरह इसको करना है देखेंगे इसमें क्या करना हल्का सा पैर भ करना है साथ मूण करके लाएश गया है अब आप आख देखा तो इसे तमाम तरह के एक्सरसाइज है जो आपके पेट को हमें अपने पेट को कम करने करें हमने आपको जी एक्सराइज है आपको आसानी साहिए आपका पेट वजन कम कर दिए अब आपको हाफ बैटना हाफ लीके से यहां सकमर पकरना है और हाफ बैटना है चार पांच छे साथ आपके घुटनों को भी फायदा है पेट को भी फायदा है ठीक है अभी साइड फीर में आपको दिखा रहा हूं यह पैर को आपको सीने पी छुवाना है जो बहुत ज्यादा मुटे हैं उनको मुश्किल होगी लेकिन आप बिले दिले कोशिश करें जिसका नहीं उटा है जहां पर उटा सके वहीं तक कोशिश करें लेकिए और बैनेस बना भी सकते हैं कितने देगार रोख सकते हैं तो कोशिश करें इसको सीने से लगाने की करें कि अब यह जो एक्सराइज है वहां को पेट को पूरी तरह से अब चलिए अब हमने इस दंड बैठके लिए बाड़ी हुमारी पूरी गर उचुकी अब हम आपको बैठके में पाइगी बैठके वाला कुन सा है असमे पैर आपको सीधे एक्दम कर दिना है हां तो पीछे करके और पैरों को एगदम रिलैक्स छोड़ दिना है ठीक है अधे कैसे इसे ही रहा है पूरा थाई वगेरा आपका जिंचे तक पूरा हाथ पैर पूरा लूज कर दिना है बाड़ी उप्दम रिलैक्स हो हाथ को जितना तहां पीछे अपने आपसे अर्जिस कर सकते हैं इससे आपकी पैरों में जो जकरन है जो नसेज ब्लॉग है वो सारी चीजे ठीक हो जाती है और इसके साथी साथ आप मेडिकेशन भी कर सकते हैं मन को सांत रखें कमरे को उद्दम खाली रखें जहाँ पर भी आप योग करें वहाँ पर कोई सोर सलावर ना हो इसका विशेज ध्यान दे और आखे बंद करके जब आप योग करते हैं तो आप जैसे चाहें अपना ध्य जाब करता है तो मन में ठीक है या इसके जगा आप किसी दिवी जोती पर ध्यान रखें एक समझे कि साथ आपको कहीं चोटी जल्टी हुए तने जलाली तो इस पर ध्यान रखेंगे तो आपका योग आसान हो जाएगा आपको थकावर्टी मिसूस होगी और आपका योग भ तो हम आपको पोसिज करेंगा उंठे को चुने की कहीं लोगों को आप उंठे को चुने में दिक्ता होती है क्योंकि उंका पाय बहुत अधिक हो जाता है तो कोशिज करिए कि जि मैं पीछी से ले और हो ताकि हो सकता अपनों प्रेम नहां दिख रहा हूँ तो मैं और पीछ 10 टाइम होने बड़ अब कोशिज करिए कि अंठे को आप पकड़ सकते हैं कुछ लोग तो पकड़ लिते हैं कुछ लोग नहीं पकड़ पाते हैं अगर आप जो इसको रोज करेंगे तो बहुत ही आसान हो जाएगा उसको दिखी एक हांसी चाहेंगी तो आप अनाम से एक अ पर आपको अब आप उठा इस बार पकड़ने को बार दूसरे वाले तरह से भी पगड़िये ठीक है जब आप इस तरह करेंगे तो आप असानी से पगड़ लिए क्योंकि दोनों एक साथ पगड़ना हो सकता आप जी मुश्किल हो तेकि मैंने दोनों पगड़ लिया ठीक है तो दोनों मुठे जैसे मैंने पगड़ा आपको ऐसे ही ट्राइए घर पर करना है इससे आपका वजन आप एक चेक आउट कर लिते हैं कि आपका वजन बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है अगर आप इतना कुछ कर लिते हैं समझदी वजन आपका फिट है इससे ज़्यादा वज आपको परिशान आगे चलगेता सकता है ठीक है तो इस तरह से पकड़ना है और आगे ज्यान देना ठीक है अभी आप इसको हलका साय से मुवीं भी कर सकते हैं नीचे जुग सकते हैं साइड में जुग सकते हैं ठीक है इसको करने से भी रिलैक्स मिलता है बोड़ी आराम करती है ठीक है और सरीर में जो गांट वगएरा ये सब नहीं हुने देटी ठीक है अभी तरफ से हो गया इसी को लेफ तरफ से करेंगे राइट वाले हाथ को यहां देखिए कितनी पास से देखिए जिसको नहीं करना रहा हुआ उसके लिए बता रहा हुआ जैसे आप नीचे लेहाथ से थोड़ा इसको पूस्ट कर देंगे तो आपका असानी साह पहुंच जाएगा ठीक है फिर अमें इस पकड़ लिए लेफ साइट से देखिए सको कसके पगड़ा है इसमें भी ऐसे गुमाएंगे एसे लाएंगे लेखिए कि इससे वह आतनी बॉडी रटेक्स जाती है तो यह अगर आप यह नहीं कर पा रहे हैं तो आप उतनी बॉड़ी को चेक कर सकते हैं बॉडी में यह काम कर रहा है यह नहीं कर रहा है अभी हम जो लाश्ट आपको दिखाने जारें जो सबसे ज्यादा आपके पेट को फाधा करता है जब ही पूरा योज़ कर लेंगे उसके बाद इसे करना है हांतों को दुना यहां करेंगे और सांसों को अंदर से बाहर फिकें पहले रिलेक्स हो जाएंगे और अब कर लोगो जाएंगे और अक्यों, सकत वालेक्स, झापके वोगोने जारें лड़ाः क्या करता है हाँ कर दो दुना रिलेक्स, कर दूक्स, कर रहा है करो दोग़ भाहे हाँ झाल झाल अब जैसे मैंने इस कपाल बाद्यू किया तो मैं अंदर से काउंटिंग भी करता रहता हूँ आपको सांस जो बहार फेकनी है कि जितनी बार फेकर हैं मैं इसको काउंट करता हूँ तो मैंने इसे धीरे दीर जब श्टार्ट किया पहले में सुलूम क्या जबता था जब इसको करता था तो मैं 40 बार ही करता था मुझे खांसी आने लगती थी 40 के बाद मैंने इसको 45 किया 45 से 50 किया 50 से 60 किया अभी मेरी चंपता 100 हो गई है ठीक है तो एक सांस में मैं इसे 100 बार कर लिता हूँ आपकी चंपता जो है उसके अनुसार ही करें इसे जबड़ दस्ती करने कर सकता नहीं है जब आप इसको करें धीरे-धीर स्वांस लिए आपकी सूख जाती है फिर आप इसे आप देखते कि आपको गर्माट हो जाती है और दूसा चीज़ आपका गरें एकदम सूख जाता है और पेट खाली खाली आपको लगता है इस स्था इसा से पेट को खाली जाने एक हो गया है पूरी तरह से खाली हो गया है यहां सरो अ yang और इस योग का काम सिर्फ सुभा है इसको करने का नियम जानेुए सुभा उठिये फ्रेस हो जाई इए पहले तो गर्म पर दोगाया और पानिक में जकरेंका n judक जरकें के निभान कि करने ऐसे यह यहाज को जो cheesy लेंगे तो अच्छे से चाहरा है काउंटिंग रोज बढ़ाईए पहले तीस पैटिस रोज करिए और हां ऐसा नहीं है कि आप सो नहीं कर सकते सो करने का दूसरा तरीका था में जैसे यह नहीं कि आपको एक बार में करना है जैसे किसी उद्दस आता है तो दस बार किया फिर रूग गया फिर सांस ले लिए फि दिन सो बार इसे कर लेंगे तो आसा करता हूँ आज की वीडियो यह बहुत पसंदाए होगी मेरे तमाम दोस्तों ने मुझे रिक्मेंट किया बार बार कहा कि भी आप इसको प्रीज एक बार आप करते हैं हैं तो आप इसे वीडियो क्यों नहीं बनाते आप रोज करते हैं दिखाते हैं तो मैंने इसके वीडियो बहुत पहले बनाई थे तो होता क्या है कि मेरे पास समय नहीं होता हैं तौ Сп मैंसुभा के टाइम में सूट नहीं किया हूँ आज आप लो फ क्रिच् मुझे कोई ठंड नहीं लग रही क्यों कि बोड़ी पूरी गर्म हो चुकी है तो कोशिस करिए और इस वीडियो में के माध्याप से आपको मुझे लगता है बहुत लाद मिरा होगा और आप लोगों को फिर नई वीडियो के साथ मिलूंगा तब तक पिर जैसी राम हर हर महां ओू लब शिवाए